हेलो साथियों, आज हम लोग देख लेते हैं, ये देखिए यहाँ classification of functional group for purpose of nomenclature. I U P S C nomenclature जब हम लोग करते हैं तो देखिए बहुत महत्वपूर्ण होता है कि ये प्रियोरिटी ऑर्डर फंक्शनल ग्रुप का जानना। अगर प्रियोरिटी ऑर्डर हम लोग नहीं जानेंगे तो आई यू पी एस सी नामकरण जो है वो रॉन्ग कर देंगे। क्यों? क्योंकि देखिए जैसे कोई भी अभी एक एग्जांपल आप लेकर समझेंगे, अभी हम आपको बताएंगे तो आप स्वतः समझ जाएंगे कि कितना इम्पोर्टेंस है इसका, काफ़ी महत्व है। तो जब तक ये नहीं जान पाएंगे तो I U P S C name अच्छे से हम लोग नहीं जान सकते। तो देखिए देख लेते हैं कौन-कौन प्रियोरिटी ऑर्डर में, अ, इसमें आएगा। सबसे मोस्ट प्रायर जो है वो आप देखिए यहाँ पर आपका ये कार्बोक्सिलिक एसिड है और इसका देख रहे हैं यहाँ पर ये, अ, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर तो ओपन करके भी बना सकते हैं। और इसका सफिक्स जिसे आप कहते हैं अनुलग्न, अंत में लगने वाला ओइक एसिड या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड भी लगता है, आप देखेंगे। और इसका अगर पूर्व लग्न देखें जिसे आप कहते हैं यहाँ देखें प्रफिक्स, ये तो सफिक्स है, तो इसे आप कहेंगे कार्बोक्सी ग्रुप। कौन सा ग्रुप है? कार्बोक्सी। अब इसकी आपको एक शॉर्ट ट्रिक भी बता देंगे तो आप अच्छे से समझ जाएंगे। दूसरा जरा देखिए, दूसरा यहाँ आपको मिलेगा ये कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड मिलेगा। इसके बाद तीसरा आपका एस्टर है, चौथा एसिड हैलाइड, फिर एमाइड है, इसके बाद नाइट्राइल है, फिर एल्डिहाइड है। फिर आप देखेंगे तो कीटोन आपको मिल जाएगा, देखें कीटोन, फिर एल्कोहल मिलेगा, फिनॉल मिलेगा, थायोल मिलेगा, एमीन है, फिर इमाइंस है। इसके बाद आपका ये क्रम आ जाता है एल्कीन का, फिर एल्काइन का, फिर एल्केन आएंगे। ठीक, उसके बाद क्या आ जाएंगे? एल्केन आ जाएंगे। तो ये तो आपके फंक्शनल ग्रुप वाले हो गए। ठीक, ये फंक्शनल ग्रुप वाले। अब नीचे ज़रा देखिए यहाँ ये सबऑर्डिनेट ग्रुप इन्हें कहते हैं। जैसे आप ईथर देखेंगे, इसमें सल, यहाँ पर देखें सल्फाइट्स है, और इसके बाद ये हैलाइट्स हैं, नाइट्रो ग्रुप मिलेंगे, एजाइड मिलेगा और डाई एजो ग्रुप मिलेंगे। इनको सबऑर्डिनेट ग्रुप कहते हैं। ये सबऑर्डिनेट ग्रुप हैं। ज़रा सा इसका एक ट्रिक आप समझ लीजिए कैसे इसको याद करेंगे। याद करने का सबसे आसान तरीका है, सबसे पहले ऊपर वाला तो ये याद ही कर लीजिए आप, ठीक, ये कार्बोक्सिलिक वाला ग्रुप ये याद कर लीजिए। ठीक, इसको अगर आप याद कर लेते हैं तो देखिए कितना हेल्प आपको यहाँ तक तो ऐसे ही याद हो जाएगा, यहाँ तक यहाँ तक आपका जो ये एसिड हैलाइड तक, यहाँ तक तो ऐसे ही याद हो जाएगा। कैसे देखें आप, सबसे पहले ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप इसी के डेरिवेटिव हैं, ये क्या है, इसी के डेरिवेटिव। यहाँ तक क्या और नीचे तक आपको मिल जाएगा, ये यहाँ तक लगभग देखिए एमाइड जो है यहाँ तक मिल जाएगा, दिखा देते हैं। ये यहाँ एमाइड तक, यहाँ तक आपको यहाँ तक आसानी से ऐसे ही याद हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जैसे पहला आपका ये कार्बोक्सिलिक, ये तो मोस्ट प्रायर है, सबको याद होगा। अब इसके बाद इससे बड़ा ग्रुप इसी का डेरिवेटिव, एच के स्थान पर देखिए, एच के स्थान पर क्या जुड़ गया अगर आप चेक करें तो यहाँ देखने को मिल रहा होगा ये एच के स्थान पर ये देखिए ये ग्रुप मिल जाएगा। तो सी ओ ओ तो है, ये इतना सी ओ ओ है, ये ग्रुप जुड़ जाएगा C O R C O group, तो ये आपका एनहाइड्राइड हो जाएगा। और इसके बाद देखिए आर जुड़ जाएगा, है ना, आर सी ओ पहले क्या जुड़ा, पहले जुड़ा ये group R C O group जुड़ा, कहाँ जुड़ा, जुड़ा ये सी ओ ओ में, ये एच हटा दीजिए, तो इसमें एक बार ये जोड़ दिए, फिर क्या आपको जोड़ना है, इसके बाद आपको जोड़ना है इसी में ये सी ओ ओ में केवल आर जोड़ना है, आर जोड़ दीजिए। इसके बाद फिर क्या आप जोड़िए ज़रा देखें, अब ओ एच ग्रुप हटाकर, ओ एच ग्रुप हटा करके यहाँ आप क्या जोड़ देंगे, ओ एच रिप्लेस करना है, ध्यान देना, इस बार सी एल जोड़ेंगे, क्या जोड़ देंगे, सी एल जोड़ेंगे, ठीक। और इसके बाद फिर देखिए ओ एच ग्रुप हटाकर एन एच टू ग्रुप जोड़ दीजिए। तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं। देखिए यहाँ क्या जुड़ा, ये ये आपका कार्बोक्सिलिक, फिर एनहाइड्राइड, फिर एस्टर, फिर आपका आ जाएगा ये एसिड हैलाइड। अगर आप ऐसे कह सकते थे ऐसे भी, तो ओ एच हटा दें, अगर सी ओ ग्रुप यहाँ ले रहे हैं, सी ओ ग्रुप ले लें और ओ एच हटा दें, तब आपका ये ये जोड़ेंगे आर सी ओ ओ, फिर यहाँ ओ एच हटा के आर ओ जोड़ें, फिर देखिए सी एल जोड़ें, फिर क्या जोड़ें, एन एच टू जोड़ें। देखिए यही तो हो रहा है। इसमें आपने अगर ओ एच रिप्लेस कर दो, ओ एच को एक बार हटा के देखिए तो ज़्यादा बढ़िया से सेट हो रहा है। देखिए तब इसके बाद आप इसमें क्या जोड़ेंगे, फिर आर सी ओ ओ जोड़ेंगे, फिर आर ओ जोड़ेंगे, फिर क्या जोड़ेंगे, सी एल जोड़ेंगे, फिर क्या जोड़ेंगे, एन एच टू जोड़ेंगे, एन एच टू किसको हटाएंगे, ओ एच को, किसमें से, आ, ये R C O O H से ओ एच हटा दिए। तो वहाँ पहले क्या जोड़ रहे हैं, आर सी ओ ओ, फिर आर ओ, फिर सी एल, फिर एन एच टू।
इतना तो ऐसे ही ख़त्म हो गया, इतना आपने कर ही लिया है ना। एनहाइड्राइड, एस्टर, उसके बाद एसिड हैलाइड, फिर एमाइड, है ना। अब नीचे देखिए, ये आसान है यहाँ से पकड़ना। इसके बाद ट्रिपल बॉन्ड वाले लीजिए। ट्रिपल बॉन्ड मतलब यहाँ देखिए carbon, carbon triple bond nitrogen, triple bond वाला आप लीजिए। उसके बाद डबल बॉन्ड वाला, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन वाला लेना है, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन ये। लेकिन ध्यान दें जैसे एल्डिहाइड कीटोन दोनों में आता है तो एल्डिहाइड ए से शुरू है, ए से, इसलिए पहले ए वाला लीजिए, ठीक है, एल्डिहाइड, इसलिए एल्डिहाइड आया। अब फिर कीटोन आएगा, देखिए ये कीटोन आया, एच यहीं जोड़ देंगे तब हो जाएगा क्या, ये इधर तो एल्किल ग्रुप जुड़ा है, एच जोड़ देंगे तो आ हो गया एल्डिहाइड, लेकिन यहीं पर सी एच थ्री जोड़ देंगे तो कीटोन। तो पहले एच जोड़िए छोटा ग्रुप फिर बड़ा ग्रुप, इसलिए एल्डिहाइड फिर कीटोन। अब उसके बाद सिंगल बॉन्ड वाले लीजिए। सिंगल बॉन्ड वाले में आप देखें, सिंगल बॉन्ड वाले में ओ एच आ जा, आ जाएगा, ओ एच है ना, एल्कोहल जिसे आप कहते हैं। एल्कोहल के बाद ओ एच फिनाल ग्रुप में आप देखिए, फिनाल ग्रुप में ओ एच जोड़ देंगे तो फिनाल ग्रुप मतलब यहाँ ये, ये बेंजीन रिंग ग्रुप में रिंग है। अब इसमें ओ एच जोड़ेंगे तो ये तो फिनाल हो जाएगा, लेकिन अगर कोई एल्किल ग्रुप जैसे सी एच थ्री है, इससे ओ एच जोड़ देंगे तब एल्कोहल हो जाएगा, है ना। इसमें भी एरोमेटिक एल्कोहल भी होता है, जैसे अभी आप ऐसे बनाएँ डायरेक्ट रिंग से, लेकिन न जोड़ करके यहाँ एक बार क्या कर लें सी एच टू, अब ओ एच जोड़ दें तो ये इसको आप फिनाल नहीं कह सकते, ये क्या है, एरोमेटिक एल्कोहल है, ठीक। तो ये याद रखिए, पहले कौन आएगा, ये आएगा पहले एल्कोहल, उसके बाद तब फिनाल, ठीक। अब देखिए आगे फिर अब यही ओ एच, एच के स्थान पे ये देखिए ओ एच है तो ओ के स्थान पर यस जोड़ दीजिए तो क्या हो गया यस एच, जिसे आप थायोल कहते हैं, है ना, थायोल। और फिर देखिए एम एमीन्स में तो एन एच टू आ जाएगा, एमीन सिंगल बॉन्डेड ही चल रहा है, और फिर इमाइंस आ जाएगा, डबल बॉन्डेड वाले आ जाएंगे, ठीक है। और इसके बाद आप देख ही रहे हैं यहाँ एल्कीन में पहले ईन और फिर ये ट्रिपल बॉन्ड आइन और एन बाद में आएगा। और ये सबऑर्डिनेट ग्रुप आप देख रहे हैं, ईथर है, ये सल्फा सल्फाइड्स है, एस आर, इसके बाद हेलोजन है, फिर नाइट्रो ग्रुप आ जाएगा, और इसके बाद आ जाएंगे आपके ये नाइट्रोजन वाले ग्रुप एजाइड एन थ्री जिसे आप कहते हैं, और फिर डाइएजो। तो देखिए अब इनका ये थोड़ा सा समझे रहिए क्योंकि इनका एग्जाम्पल आप अभी लेंगे। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं तो ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे C H three सी एच और यहीं हम जोड़ देते हैं ओ एच और यहाँ जोड़ देते हैं सी एच ओ। अब देखिए इसका उपयोग कितना है, आप समझ पाएंगे। अब यहाँ पहले तो पहचान करिए, सबसे पहले पहचान करना है कि इसमें क्रियात्मक समूह कौन-कौन है। तो यहाँ एक क्रियात्मक समूह मिल रहा और यहाँ एक क्रियात्मक समूह मिल रहा। अब क्या काम है, अब तो ये हम लोगों का है कि सबसे पहले अब ओ एच और सी एच ओ में कौन मोस्ट प्रायर है। तो देखिए एल्कोहल यहाँ नीचे आपको दिख रहा होगा, नीचे है ना, नीचे की तरफ आपको एल्कोहल दिख रहा है, यहाँ पर देखिए यहाँ, लेकिन इससे पहले यहाँ पर है आपका एल्डिहाइड है। तो अब यही देखिए क्लियर हो गया कि यहाँ पर, यहाँ से नंबरिंग करना है वन टू थ्री। और दूसरी बात, दूसरी बात ये भी फिक्स है कि जो मोस्ट प्रायर है, जैसे एल्डिहाइड मोस्ट प्रायर है यहाँ पर, मोस्ट प्रायर मतलब इन दोनों में, और मोस्ट प्रायर तो ये कार्बोक्सिलिक है इन दोनों में, है ना, जो उस कंपाउंड में रहेगा क्रियात्मक समूह उसमें जो प्रायर रहेगा वरीयता क्रम में, तो उसका तो लिखेंगे, इसका तो लिखेंगे क्या, इसका लिखेंगे सफिक्स, जो प्रायर रहेगा उसका क्या लिखेंगे सफिक्स, उसका सफिक्स, और जो लीस्ट प्रायर रहेगा उसका लिखेंगे प्रफिक्स, क्या लिखेंगे प्रफिक्स, प्रफिक्स लिखेंगे, ध्यान देना। और इसको लिखते हैं सफिक्स मतलब अनुलग्न, अनु मतलब अंत में आप कहिएगा, अंत में लगता है, ये कहाँ लगेगा, अंत में, अंत में लगेगा। और ये प्रफिक्स, प्रफिक्स पूर्व, पी से भी पकड़ लेंगे, पूर्व पहले, ये कहाँ लगेगा, पहले, पहले लगेगा। तो पहले है तो पहले इसी को लिखना है ना, टू, और वो भी देखिए ओ एच वाले का हाइड्रॉक्सी यहाँ दिख रहा होगा थोड़ा सा, यहाँ देखिए, यहाँ, यहाँ नीचे ये यहाँ पर दिख रहा है, है ना, हाइड्रॉक्सी, तो लिखेंगे two hydroxy, two hydroxy, two hydroxy, और उसके बाद देखिए कितने कार्बन हैं, यहाँ देखिए one carbon, two carbon, three carbon, three carbon क्या लिखते हैं, प्रोप, प्रोप, ठीक। और उसके बाद क्या लिखेंगे, अब सिंगल बॉन्ड है कार्बन कार्बन के बीच में, तो एन लगाएंगे, एन, लेकिन ध्यान देना अभी आगे लिखना है क्या, आगे लिखना है अल, किसका अल, क्योंकि यहाँ देखें एल्डिहाइड का सफिक्स, सफिक्स मतलब क्या, अंत में लगने वाला क्या लगाएंगे, अल। यहाँ देखिए दिख रहा है छोटा सा अल, तो यहाँ ये लगा देंगे अल, तो two hydroxy propanal, two hydroxy propanal. तो देखिए कितना महत्व है इसका। तो इस तरीके से आप इस प्रियोरिटी ऑर्डर का Functional group का आप उपयोग करके नॉमेनक्लेचर जो है वो कर सकते हैं, ठीक। तो ऐसे आप इसको देख लीजिएगा। देखिए इसका ये प्रीफिक्स क्या होगा, सफिक्स क्या होगा। चलो मैं इसको थोड़ा सा दिखाई देता हूँ। इसका देखिए जो सफिक्स है ओइक एसिड अक्सर यूज करते हैं, और इसका कार्बोक्सी, ठीक। और इसमें देखेंगे तो आपको मिलेगा ये ओइक एनहाइड्राइड, ओइक एनहाइड्राइड, और यहाँ देखें कार्बोक्सिलिक एनहाइड्राइड भी यूज कर सकते हैं, और इसका कोई वो नहीं है, प्रीफिक्स कोई नहीं है। ऐसे देखें एस्टर में, एस्टर का आप अंत में ओएट लगा सकते हैं या कार्बोक्सिलेट लगा सकते हैं, और इसके पूर्व लग्न एल्कॉक्सी कार्बोनिल लगा सकते हैं। एसिड हैलाइड में ऑयल हैलाइड या कार्बोनिल हैलाइड लगा सकते हैं। और देखिए जो प्रीफिक्स है पहले क्या लगा सकते हैं, तो वो आप लगा सकते हैं हैलो कार्बोनिल, है ना, हैलो कार्बोनिल। एमाइड में आप लगाएँगे सफिक्स, मतलब अंत में क्या लगाएँगे, एमाइड लगा दो या फिर ये लगा दो कार्बो, ये कार्बोक्सामाइड लगा दीजिए। और पहले क्या लगाएँगे, पहले तो ये कार्बामॉइल लगाएँगे, ठीक है, कार्बामॉइल। इस तरीके से देख लीजिए ये भी आप जरा सा। ऐसे ही आप यहाँ देखें cyanide, cyanide C N group जिसे आप नाइट्राइल कहते हैं, तो इसके नाइट्राइल कहेंगे और या फिर कार्बोनाइट्राइल कह दीजिए। और पूर्व लग्न पहले तो साइनो लगाएँगे। ऐसे देखिए अनुलग्न इसका अल है या कार्बल्डिहाइड कह दीजिए, कार्बल्डिहाइड भी बोलते हैं। और यह देखिए इसको फार्मिल कहते हैं, पूर्व लग्न में फार्मिल कह दीजिए या फिर ऑक्सो कह दीजिए, ठीक, ऑक्सो भी कह सकते हैं। वैसे फार्मिल यूज करिए क्योंकि ऑक्सो देखेंगे तो आपको कीटोन में भी ऑक्सो मिलता है, है ना। देखिए कीटोन का पूर्व लग्न ऑक्सो यूज कर सकते हैं या कीटो भी यूज कर सकते हैं, ध्यान दें। और ओन तो इसका अनुलग्न है। एल्कोहल में जरा देखिए, एल्कोहल में, एल्कोहल में आप अंत में लगाएँगे तो ऑल, एल्कोहल ऑल आ ही रहा है, पूर्व लग्न लगाएँगे तो हाइड्रोक्सी। फिनॉल के लिए देखिए इसमें भी ऑल लगता है, है ना, अंत में, और पहले लगाएँगे तो हाइड्रोक्सी। थायोल्स में जरा चेक करिए, थायोल्स में पूर्व लग्न अगर लगाएँगे तो मरकेप्टो लगाएँगे और अंत में लगाते हैं तो थायोल। एमीन्स में जरा चेक करिए, एमीन में एमीन लिखेंगे, अंत में एमीन, और पहले लिख रहे हैं तो एमीनो, पहले लिख रहे हैं तो एमीनो।
इमाइंस में ज़रा देखिए, इमाइंस में आप इमाइन लिखेंगे अंत में, लेकिन पहले लिखेंगे तो इमीनो लिखेंगे, ठीक। तो ये तो सिंपल है, आप इसको कर सकते हैं। और यहाँ देखें एल्कीन में, एल्कीन के लिए तो अंत में ईन लगन लगता ही है, है ना। इन अंत में क्या लिखेंगे, ईन, और अगर पहले लिख रहे हैं तो एल्केनिल, एल्केनिल। ऐसे ही एल्काइन के लिए देखिए, अगर आप इसका ये इन्हीं इन्हीं को आप इनफिक्स कह देते हैं, है ना, इनफिक्स अंत में लगा रहे हैं तो आइन लगाइए, पहले अगर लिख रहे हैं तो क्या लिखेंगे, ये एल्काइनिल। एल्केन के लिए अगर आप अंत में लगा रहे हैं तो एन लगाते हैं, और वैसे आप बोल देते हैं क्या, पहले अगर कोई ग्रुप है तो एल्किल बोल देते हैं, ठीक। सबऑर्डिनेट ग्रुप में आप देखें ईथर है, ईथर इनके लिए तो आप कोई भी अंत में ना यूज करके आप पहले ही मतलब पूर्व लग्न ही लगाते हैं। ईथर के लिए आप एल्कॉक्सी लगाते हैं, ये ई एस आर के लिए आप एल्किल थायो लगाते हैं, हैलोजन के लिए हैलो ग्रुप लगाते हैं, नाइट्रो के लिए आप देख रहे हैं ये N O two group, nitro के लिए नाइट्रो ही लगाएंगे, और ये एन थ्री कहीं आ जाए तो एजाइडो कहते हैं, एजाइडो कुछ लोग एजीडो भी पढ़ सकते हो। डाई एजो के लिए आप अंत में ही लिखेंगे वही, जैसे बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड आप कहते हैं, है ना, डाई एजो। तो इस तरीके से ये आपका Functional group का प्रायोरिटी ऑर्डर है और इसको काफ़ी अच्छे तरीके से हम लोगों ने देख लिया, ठीक। तो आज के लिए इतना ही, thanks.